उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से संबंधित बड़ी खबर आ रही है दोस्तों। एक हम आपको खबर बताने जा रहे हैं, एक लेटर वायरल हो रहा है, उसकी हम आपको सच्चाई बताएंगे जो कि सरकार की साजिश सामने आ चुकी है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेकर। आइए न्यूज की तरफ चलते हैं। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल U&V TV पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि आप लोगों को हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। आइए चलते हैं न्यूज की तरफ। ये देख सकते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का उन्नीस तीन दो हजार उन्नीस को ऑर्डर डिलीवर हुआ था और शासन ने अपील की तैयारी उसी दिन से प्रारंभ कर दी थी। देखे सबूत, आपको सबूत भी दिखाएंगे। 11 अप्रैल 2019 को जारी पत्र, यह लेटर पुराना है लेकिन सतर्क अवश्य रहें। आपको शिक्षा मित्रों के संगठन की तरफ से भी बताएंगे कि क्या जवाब आया है, क्या उन्होंने उनका कहना है शिक्षा मित्रों के संगठन का। ये देख सकते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती डिलीवर हुआ इस तारीख को ऑर्डर और शासन ने अपील की तैयारी उसी दिन से प्रारंभ कर दी थी, जिसका सबूत ये पत्र है। हम आपको पत्र भी दिखाएंगे, वो लेटर भी दिखाएंगे। सभी प्रतिवादियों को दी जाने वाली सारी फोटोकॉपी भी लीगल टीम के सामने करवाई गई। लास्ट मोमेंट पर शासन ने रिव्यू के लिए अपील अपने कार्यालय मंगवा ली और अग्रिम आदेशों तक फाइल ना करने को बोला। अब इसमें टीम क्या कर सकती है, आपको वो लेटर भी दिखा देते हैं। ये देख सकते हैं आप लोग, वो लेटर है उच्च न्यायालय लखनऊ बेंच लखनऊ द्वारा लखनऊ रेट याचिका देख सकते हैं। मोहम्मद रिजवान व अन्य बनाम उत्तर प्रदेश राज्य में पारित आदेश दिनांक उनतीस तीन दो हजार उन्नीस के विरोध योजित होने वाली विशेष अपील में उत्तर प्रदेश राज्य की ओर से प्रभावी पैरवी बहस करने हेतु माननीय महाधिवक्ता को आबद्ध किए जाने के संबंध में पत्र भी देख सकते हैं। ये पत्र बहुत वायरल हो रहा है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से संबंधित ये पत्र है जिससे कि सभी की नींद उड़ चुकी है। लेकिन आपको बता दें इससे सरकार की साजिश का जो पर्दाफाश हुआ है, आपको उस पर शिक्षा मित्रों के संगठन का क्या कहना है वो भी हम आपको बताने जा रहे हैं। आपको बता दें उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती चालीस पैंतालीस परसेंट अंकों का लेटर एक माह पुराना है। दोस्तों यह पत्र आज केस की जागरूक टीमों द्वारा वायरल किया जा रहा है। आपको बता दें जो कि सोचनीय है, यह पत्र 40-45 का ऑर्डर आने के बाद जारी किया गया था, जो कि तत्कालीन अपर मुख्य सचिव डॉक्टर प्रभात कुमार जी ने जारी किया था और आज हमारी सचिव रेणुका जी हैं, इसलिए इस पुराने सचिव अपर मुख्य सचिव जी के लेटर से हताहत होने की आवश्यकता नहीं है। ये शिक्षा मित्रों का कहना है, पुरानी बातें भूल जाएं क्योंकि अब वो रिटायर हो चुके हैं। नई सचिव ने से कई टीम अब तक मिली, उन्होंने यही कहा कि शासन से जो भी निर्देश मिलेंगे उनका पालन किया जाएगा, इसलिए परेशान ना हो, लेकिन सतर्क रहें। चौदह मई को होने जो भी ऑर्डर होगा आपको विस्तार से सूचित कर दिया जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों लेटेस्ट अपडेट थी उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेकर जो हम आपके लिए लेके आए। ये लेटर बहुत वायरल हो रहा है। तो ये थी आज की latest news दोस्तों। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल। हर लेटेस्ट अपडेट पाते रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।